तो दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि गेहूं की फसल में Lihocin का प्रयोग कब करें, कैसे करें, क्या इसके फ़ायदे हैं, क्या इसके नुकसान हैं। तो दोस्तों, Lihocin Plant Growth Regulator नाम से ही पता चलता है कि ये पौधे की ग्रोथ को कंट्रोल करेगा। तो दोस्तों, अब सबसे पहले हम बात करेंगे कि जब हम Lihocin की स्प्रे करते हैं तब क्या होता है। Lihocin के बीच जो केमिकल है वो है क्लोरमेक्वाइट क्लोराइड पचास परसेंट। तो जब ही हम गेहूं पर इसकी स्प्रे करते हैं तो जो गेहूं में जिबरलैंड्स होते हैं, जिबरलैंड वो होते हैं जो हमारे पौधे की ग्रोथ कराते हैं। जो ग्रोथ कराने वाले हार्मोन्स होते हैं उन्हें ये ब्लॉक कर देता है, बंद कर देता है। अब हमारे पौधे की ग्रोथ तो रु-, रुक गई, वो तो नहीं बढ़ रही, तो जो उसमें एनर्जी है, जो पोषक तत्व है, वो क्या करेंगे, वो नीचे की तरफ जाने लगते हैं। अब जो हमारा पौधा है ग्रोथ तो नहीं कर रहा है, लेकिन उसमें एनर्जी तो बन रही है, पोषक तत्व तो है, वो क्या करता है कि उन, उस एनर्जी को अपने आप को मजबूत करने में लगा देता है। ग्रोथ तो उसकी कंट्रोल हो गई, तो अब उस अपने आप को मजबूत करने लगाता है। अब क्या होता है कि उन, हमारे पौधे की जो जड़े के जड़ों का विकास होता है वो बढ़ने लगता है, कल्ले निकलने लगते हैं, स्टेम मजबूत होने लगता है, तना मजबूत होने लगता है। तो इस इतना ही नहीं, जो क्लोरोफिल की मात्रा है वो भी बढ़ने लगती है। तो दोस्तों, ये सब फायदा होता है जब हम सही समय पर Lihocin का प्रयोग हमारी गेहूं की फसल पर करते हैं। और दोस्तों, अब अगला सवाल कि Lihocin का प्रयोग कब करें। दोस्तों, अगर गेहूं में Lihocin का अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हो तो इसका स्प्रे तब करें जब टेम्परेचर 10-11 डिग्री तक हो या इससे नीचे हो। तो दोस्तों, अगर टेम्परेचर हमारा 10-11 डिग्री से ऊपर जाता है तो हमें Lihocin का अच्छा रिजल्ट नहीं मिलेगा। इसमें जो केमिकल है क्लोरमेक्वाइट क्लोराइड पचास परसेंट, वो 10-11 डिग्री तक ही काम करता है। इसलिए दोस्तों, अगर अच्छा रिजल्ट लेना चाहते हो इन बातों का ध्यान जरूर रखें। और सबसे बढ़िया रिजल्ट इसका गेहूं पर ही मिलता है, क्योंकि गेहूं की फसल ठंड में ही होती है और ठंड में जो टेम्परेचर है वो 10-11 डिग्री से कम ही रहता है। इसलिए दोस्तों, इसका जो रिजल्ट है सबसे बढ़िया गेहूं पे ही मिलता है। गेहूं की किन वैरायटियों पर इसकी स्प्रे करें, ये बहुत ही अच्छा सवाल है दोस्तों। दोस्तों, जो गेहूं की वैरायटी हाइट ज़्यादा करती हो ना, जिन जहाँ वो वैरायटी जो गिरती हो उस पर इसकी एक या दो स्प्रे जरूर करें तो हमें रिजल्ट बहुत बढ़िया मिलेगा।
वो कौन सी वैरायटी है? नई वैरायटी में से जैसे आप देख रहे हो, ये है डी बी डबल जी एक सौ सतासी, तीन नवंबर की बिजाई की हुई है। तो दोस्तों देखो इसकी हाइट कितनी ज़्यादा हो चुकी है। तो दोस्तों इसमें मैं एक स्प्रे Lihocin का ज़रूर करूंगा। देखो दोस्तों डी बी डब्ल्यू एक सौ सतासी, डी बी डब्ल्यू तीन सौ तीन, H D C S W अठारह उनतीस सताहठ, इन सारी वैरायटियों जो हाइट भी ज़्यादा करती है और गिरती भी हैं, उनमें तो एक या दो स्प्रे Lihocin का ज़रूर करें। कब करें? और दोस्तों हमारे किसान भाई क्या करते हैं कि जब हमारी गेहूं पैंतीस चालीस दिनों की होती है तब Lihocin का स्प्रे कर देते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा गलत है। हमें इसकी पहली स्प्रे कब करनी चाहिए? जब हम हम अपनी यूरिया कंप्लीट कर दें। हम यूरिया कब पूरी करते हैं? जब हमारी गेहूं पचास से लेकर पचपन दिनों की हो जाती है। तो हम पहली स्प्रे कब करेंगे? पचपन से साठ दिनों में पहली स्प्रे हम Lihocin की कर सकते हैं। और दूसरी स्प्रे कब करें? पहली स्प्रे से पंद्रह या बीस दिनों के बाद। तो दोस्तों अगर हम इन बातों का ध्यान रखते हैं तो हमें Lihocin का बहुत ज़्यादा फ़ायदा मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना की जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक, शेयर और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। धन्यवाद दोस्तों।